हेलो गाइस, तो लास्ट वीडियो में हमने कमेंट्स वगैरह, सी आउट और हमारे हेडर फाइल्स, ये सारी चीज़ें अब तक हम देख चुके हैं। आज हम बात करने वाले हैं एक छोटे से अपने खुद के प्रोग्राम के बारे में। अब इस वीडियो में हम आपसे एक छोटा सा प्रोग्राम बनवाएंगे। कैसे? एक छोटा सा सम प्रोग्राम बनाएंगे, उसके अंदर आपको सी आउट बताएंगे, सी आउट तो बता चुके, सी इन बताएंगे, वेरिएबल्स बताएंगे। मैं इसी तरह पढ़ा रहा हूं कि मैं सोच रहा हूं कि आपको आता ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं example लूं सी इन का, तो वो भी आपको नहीं आता क्योंकि मैंने अभी बताया नहीं है। और मैं example लूं वेरिएबल्स का, तो वो भी आपको नहीं आता क्योंकि मैंने अभी बताया नहीं। मैं उसी तरह बताऊंगा कि आपको नहीं आता और मैं इंश्योर करूंगा कि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो देख लेते हैं वेरिएबल्स होता क्या है। वेरिएबल्स का example लें तो वेरिएबल्स आप इस तरह मान सकते हैं, कोई भी कंटेनर जो किसी वैल्यू को रखता हो, कोई भी कंटेनर जो किसी वैल्यू को होल्ड करता हो वो हमारा वेरिएबल होता है, ठीक। और स्पेसिफिक टाइप ऑफ वैल्यू, किसी भी किसी स्पेसिफिक टाइप की वैल्यू को होल्ड करे, और वो स्पेसिफिसिटी कौन डिसाइड करता है, वो डिसाइड करता है डेटा टाइप। जो उसका डेटा का टाइप है ना, वो डिसाइड करता है कि उस उस जो हमारा वेरिएबल है उसका स्पेसिफिसिटी क्या है, किसी स्पेसिफिक वैल्यू को स्टोर करेगा ना वो। अब फॉर एग्जांपल अगर मैं example लूं एन का, एन के अंदर मैं कुछ स्टोर करना चाहूंगा, मान लो वन टू थ्री फोर, अगर मैं वन करूं तो एन किस टाइप का डेटा है, इंटीजर, मतलब इंटीजर टाइप का हुआ वैल्यू हमारी, तो इसे बता देंगे कंपाइलर को जो हमने दी वैल्यू है वो इंटीजर टाइप की है। तो ये हो गया हमारा वेरिएबल। वेरिएबल को बनाने के, अब वेरिएबल किस तरह हम डिसाइड करते हैं, मतलब वेरिएबल कौन, किसे हम वेरिएबल बनाएं, किसे हम वेरिएबल ना बनाएं, डिक्लेयर कैसे करें वेरिएबल को, तो वो देख लेते हैं। वेरिएबल बनाने के कुछ छोटे छोटे रूल्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बताऊं तो वेरिएबल्स को हम इस तरह नहीं बना सकते, मतलब वेरिएबल्स के नाम से पहले हम नंबर नहीं दे सकते, कोई भी नंबर ए टू जेड हम कुछ भी नंबर नहीं दे सकते, बेशक हम बाद में लगा लें, बीच में लगा लें, कहीं भी लगा लें, हम ऐसा कुछ भी कर सकते हैं, ठीक। और दूसरी चीज हम इस तरह नहीं कर सकते, मतलब हमने एक वेरिएबल दिया, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अपना नाम लूं निशांत गुप्ता, तो उस वेरिएबल के अंदर मैं निशांत अलग लिखूं, गुप्ता अलग लिखूं। फॉर एग्जांपल अगर मैं कोशिश करूं मैं इस तरह बना लूं निशांत गुप्ता, या फिर मैं बनाऊं सीरियल नंबर, सीरियल नंबर, तो इस तरह नहीं बनाया जा सकता कि इसमें स्पेस नहीं दी जा सकती। तो इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, S underscore N O. For example ये अंडरस्कोर से हमें मालूम पड़ रहा है ये इसमें गैप भी हैगा और हमने गैप करा भी नहीं, ठीक। और उसके अलावा दूसरी जो हमारी तीसरी चीज आ जाती है वो क्या आती है, हम कोई भी स्पेशल करेक्टर यूज नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं इसकी, मैं बात करूं इसकी, और कोई भी और भी स्पेशल करेक्टर हो वो हम यूज नहीं कर सकते।
ठीक, कोई भी स्पेशल कैरेक्टर हम यहाँ पर यूज नहीं कर सकते वेरिएबल बनाने में, ये हमारा एक रूल है। यही छोटे मोटे रूल्स हैं, इसके अलावा और कोई रूल नहीं है। ये हमारा वेरिएबल एस एन ओ नाम का बन गया, ठीक है। अगर अपने वेरिएबल्स हम बनाएं तो फॉर example कौन कौन से बनाएंगे। फॉर example अगर हम बना ले इंट ए, इंट ए हम वैल्यूज लेंगे यूजर से लें कि हम खुद लें। चलो हम पहले तो खुद दे देंगे, उसके बाद यूजर से ले लेंगे। हम यहाँ पर बनाए इंट बी, अगर हम ए को दे दें वन, बी को दे दें टू, ए को दे दिया वन, बी को दे दिया टू, तो अब देखो ए के पास खुद की अपनी एक वैल्यू है वन और बी के पास खुद की अपनी एक वैल्यू है टू। उस अब हम क्या करेंगे, इसका सम प्रिंट कराना है हमें, सी आउट क्या प्रिंट कराना है, सम, किसका, वन प्लस टू का। वन प्लस टू का हमें सम प्रिंट कराना है। अब प्लस वन प्लस टू है क्या, वन किसके लिए हम लिख सकते हैं, ए को, वन, ए को हम मतलब कि वन को हम ए लिख सकते हैं, टू को हम क्या लिख सकते हैं, बी। तो हो गया ना ए प्लस बी। हमें ए प्लस बी का सम चाहिए तो एंडल। अब ये एंडल क्या होता है, अगर मैं यहाँ पर कुछ भी सी आउट और कर दूं, शायद मैं, मैंने पहले ही बताया था, तो यहाँ पर मैं कुछ और भी लिखूंगा ये, तो इससे अब क्या होगा, हमारे जो एंडल लगाया उसकी वजह से वो हमारी F F F next line में आ जाएगा और कुछ नहीं, एंडल थ्री के बाद हमारी लाइन का एंड हो जाएगा। तो जो देखने वाली बात है वो देखिए, हमारा थ्री आ चुका है। थ्री का हमारा क्या मतलब है, ए प्लस बी मतलब one plus two equal to three. Sum program इस तरह हो गया। उसके अलावा हम और किस किस तरह सम कर सकते हैं, यहाँ पर एक तो हम इस तरह कर सकते हैं, उसके अलावा हम एक सम वेरिएबल डिक्लेयर कर लेंगे, डिक्लेयर ऊपर कर लेंगे यहाँ पर कोमा सम। तो ये हमने एक सम डिक्लेयर कर लिया है और इस सम की वैल्यू को इनिशियलाइज कर देंगे। किससे इनिशियलाइज कर देंगे, इस सम के अंदर वही आ जाएगी हमारी ए प्लस बी जो हमने यहाँ पर प्रिंट कराया, वही हम यहाँ पर इस वैल्यू को दे देंगे। यहाँ एडिशन कराया, एडिशन होने के बाद जो वैल्यू आई वो हमने सम को प्रोवाइड करा दी, कोई दिक्कत नहीं। अब सम के पास ही अपनी खुद की वैल्यू है, जो भी एडिशन होकर आएगा टू प्लस वन थ्री वैल्यू है सम के पास। और वही चीज हम अब मैं शॉर्टकट की बता दूं, मैं इसे इस तरह डिलीट कर सकता हूं। कैसे कर सकता हूं, कंट्रोल डेल की मदद से, मतलब कंट्रोल डिलीट की मदद से सारे शॉर्टकट की आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। एडिट के अंदर अंडू के लिए एल्ट बैक स्पेस, रीडू के लिए shift alt back space, cut के लिए शिफ्ट डिलीट, कॉपी के लिए कंट्रोल इंसर्ट, पेस्ट के लिए शिफ्ट इंसर्ट, क्लियर के लिए कंट्रोल डिलीट। यही होते हैं हमारे शॉर्टकट कीज। तो शॉर्टकट कीज को भी मैं इंश्योर करूंगा कि आपको याद हो जाए मेरे साथ कोड करते करते।
तो सी आउट के अंदर हम यहाँ पर सम दे देंगे। तो आई होप कि अब ये सही से रन ही करेगा। थ्री एफ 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 जो आउटपुट पहले आ रहा था वही आउटपुट हमारा अब आ रहा है, नथिंग चेंज। बट हमारे कोडिंग में चेंज है लेकिन आउटपुट में हमारा कोई चेंज नहीं है। तो सम को हम इस तरह यहाँ पर कर सकते हैं, या तो हम वेरिएबल खुद बन, वेरिएबल बना के वैल्यू स्टोर करके उसके बाद उसे शो कर लें, या डायरेक्ट शो कर लें। उसके अलावा आ, हम एक चीज़ और कर सकते हैं, ए और बी की वैल्यू को इसे डायरेक्ट ना प्रोवाइड कराकर हम यूजर से ले सकते हैं। अब कैसे लेंगे वो देख लेते हैं। सबसे पहले जब हमने वैल्यू बनाई उन्हें डिलीट कर लिया, उसके बाद में सी आउट मतलब हम प्रिंट कर देंगे। क्या प्रिंट करेंगे, यूजर से पूछेंगे कि यूजर ए की वैल्यू एंटर कर दो, enter the value of A, enter the value of A, A की वैल्यू कर दो enter, end L, end line, line को कर दो एंड सी इन। उसके बाद हमें क्या करना है, सी इन मतलब कि जो भी वैल्यू अब आप यूजर देगा उसे कर लेंगे सी इन, स्टोर कर लेंगे। कहाँ स्टोर कर लेंगे, कहाँ स्टोर कर लेंगे, ए के अंदर स्टोर कर लेंगे। बस जो हमारी वैल्यूज आएगी वो ए के अंदर स्टोर हो जाएगी। उसी तरह सी आउट का अगर हम लें दूसरी चीज, तो सी आउट के अंदर हमारा आ जाएगा enter the value of B, enter the value of B, B पूछेंगे यूजर से कि भाई बी की वैल्यू भी दे, अच्छा ठीक है, तो वो जो भी वैल्यू देगा, जो भी वैल्यू देगा उस वैल्यू को हम स्टोर करा लेंगे। किसके अंदर स्टोर करा लेंगे, बी के अंदर स्टोर करा लेंगे। टन टन हो गया। अगर हम अब रन करें तब भी हमारा आउटपुट बिल्कुल सेम आएगा। देख लेते हैं, enter the value of A, one B two, तो देख लीजिए थ्री आ गया। तो यही थे हमारे कुछ मेथड जिससे हम अपना एडी अपना सम प्रोग्राम बना सकते थे। तो आई होप गाइस कि आपको समझ आ गया होगा। अगर समझ आ गया give this video a big thumbs up and share this video to your friends, comment if you are having any doubt, and thanks for watching guys.